जय श्री कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक किया करें और कमेंट में बताएं वीडियो कैसी लग रही है। और चैनल पर अगर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। चलिए शुरू करते हैं। आज की वीडियो हम लेकर आए हैं जल झूलनी एकादशी पर, जिसको परिवर्तनी एकादशी भी कहा जाता है। <clears throat> इस दिन विष्णु भगवान के बावन अवतार की पूजा की जाती है और ये भी माना जाता है कि इस दिन भगवान वामन की पूजा ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों की पूजा करने के समान होती है। जल झूलनी एकादशी के दिन उपवास किया जाता है, जिसका बहुत ही महत्व होता है। यह उपवास करने से भगवत कृपा प्राप्त हो, होकर सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। कहते हैं भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए स्वर्ग के देवी देवता भी इस व्रत को करते हैं। अपने प्रतिद्वंदी के से आगे रहने और राजा जैसा सम्मान पाने के लिए शास्त्रों में इस व्रत का विधि विधान है। जल झूलनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को मंदिर या घर से बाहर ले जाकर नदी, तालाब आदि के किनारे जल से स्नान कराया जाता है। वहाँ पूजा की जाती है और कई स्थानों पर भगवान को डोली में बिठाकर शोभा यात्रा भी निकाली जाती है। कुछ स्थानों पर मेले का भव्य आयोजन किया जाता है, जिसमें हजारों की संख्या में लोग हिस्सा लेकर उत्सव मनाते हैं। जल झूलनी एकादशी की जो है मान्यता है कि इस एकादशी के बारे में कई प्रकार की मान्यताएं प्रचलित हैं। कहते हैं भगवान श्री कृष्ण के जन्म के बाद माता यशोदा ने कपड़े वगैरह धोकर शुद्धि करके जलवा पूजा था। इसी दिन माता ने पहली बार कान्हा को घर से बाहर निकाला था। एक अन्य मान्यता के अनुसार चार मास के शयन काल में शेषनाग की सैया पर लेटे भगवान श्री हरि विष्णु इस दिन करवट बदलते हैं, इसीलिए इसे परिवर्तनी एकादशी कहते हैं। एक अन्य कथा के अनुसार इस दिन भगवान विष्णु ने राक्षस राजबली को बामन ब्राह्मण बना दिए बनकर परास्त किया था, जिसकी कथा इस प्रकार है। त्रेता युग में बलि नामक एक दानव था। दानव होते हुए भी वह भक्त, दानी, सत्यवादी ब्राह्मण तथा ब्राह्मणों की सेवा करने वाला था। साथ ही वह यज्ञ और तप आदि भी किया करता था। भक्ति के प्रभाव से वह इतना बलवान हो गया कि वह स्वर्ग में इंद्र के स्थान पर राज्य करने की कोशिश करने लगा। इससे देवताओं के लिए समस्या उत्पन्न हो गई। समस्या के समाधान के लिए उन्होंने भगवान श्री हरि विष्णु से सहायता की प्रार्थना की। भगवान श्री हरि विष्णु ने वामन का रूप धारण किया और पृथ्वी लोक पर जाकर राजा बलि के सामने उनसे याचना करके कहा कि हे राजन, तुम मुझे तीन पग भूमि दे दो, मैं तुम्हें तीन लोक दान का फल प्राप्त होगा। <clears throat> राजा बलि ने दानी होने के कारण वामन का आग्रह स्वीकार कर लिया। भगवान ने अपना आकार बढ़ा लिया कि पृथ्वी भी छोटी पड़ गई। वामन देव ने अपने प्रथम पग में भूमि, दूसरे पग में नभ को नाप कर उन पर अधिकार लिया। वामन देव ने राजा बलि से पूछा कि मैं यह तीसरा पग कहाँ रखूं? ऐसे में राजा ने तीसरा पग रखने के लिए अपना सिर आगे बढ़ा दिया। वामन देव ने अपना पाँव उस पर रख दिया। इस तरह स्वर्ग एवं पृथ्वी लोक एक साथ राजा बलि पर भी वामन देव का अधिकार हो गया। भक्त दानव पाताल लोक चला गया और देवों को उसकी शक्ति से छुटकारा मिल गया। पाताल लोक जाकर भी अपने कठोर तप से राजा बलि ने फिर से विष्णु जी को प्रसन्न किया और वरदान के रूप में वामन देव को पाताल लोक में पहरेदार बनने की विनती की। यह समय भाद्रपद माह का ही था और हिंदू पंचांग के अनुसार यह समय शुक्ल पक्ष के भीतर आता है। तभी से हिंदू धर्म में इस दिन वामन एकादशी मनाई जाती है। अब इसके व्रत की विधि बताते हैं। दसवीं को ब्रह्मचर्य का पालन करें। एकादशी के दिन सुबह नित्य कर्म से स्नान से आदि से निवृत्त होकर शुद्ध वस्त्र धारण करें। वामन भगवान के सामने व्रत का संकल्प लें। निराहार रहकर उपवास करें। एक समय फलाहार भोजन फलाहार किया जा सकता है। अन्न बिल्कुल ना लें। वामन भगवान की विधि विधान से पूजा करें। पंचामृत से स्नान कराएं। रोली, अक्षत, मौली अर्पित करें। पुष्प अर्पित करें। नैवेद्य के रूप में फल, मिठाई आदि अर्पित अर्पित करें। दीपक जलाकर आरती करें। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। हो सके तो भजन कीर्तन के साथ रात्रि जागरण करें। तो यह थी छोटी सी वीडियो। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।